नमस्ते, बहुत बहुत स्वागत है आपका। हम बात करने जा रहे हैं चाचा भतीजे की लड़ाई जो कुर्सी तक आई थी 2016-17 का दौर। खासतौर पर मैं 2016 तक स्टिक रहना चाहता हूं। 2017 में तो चुनाव थे शुरुआती वक्त में ही, तो 2016 में क्या कुछ हुआ? 2016 में आपको पता है यादव परिवार में किस तरह से एक, एक तरह से एक दरार पड़ गई। दरार के एक तरफ थे akhilesh yadav एंड पार्टी और दरार की दूसरी तरफ थे shivpal yadav एंड पार्टी। चाचा भतीजे की यह लड़ाई यूपी में उस वक्त हर दिन कुछ ना कुछ सुर्खियां सामने निकल कर आती थी। शिवपाल अखिलेश के लिए कुछ कह देते थे, अखिलेश शिवपाल के लिए कुछ कह देते थे और इसमें जो रेफरी की भूमिका निभा रहे थे वो थे नेताजी यानी मुलायम सिंह यादव। इन सारी चीजों से इतर अब आप देखिए कि कैसे उस वक्त पे लगातार एक दूसरे के खिलाफ बयान, लेकिन इसके बाद कई जगह पर मंच साझा किए गए और खासतौर पे ऐसे मौकों पर जहां मुलायम सिंह यादव का हैप्पी बर्थडे होता था, उनके जन्मदिन पर दोनों मिलते, दोनों बात करते। अब बात सामने निकलकर यह आ रही है कि विलय की कोशिशों को तो पूरी तरह से नकार दिया है शिवपाल यादव ने, जो कि मीडिया में सुर्खियां बटोर रही थी कि क्या प्रगतिशील समाजवादी पार्टी विलय कर जाएगी। नहीं, इस पर शिवपाल यादव ने मना कर दिया है। क्या गठबंधन हो पाएगा, इसके लिए हामी भर दी है। उन्होंने कहा है कि समाज की वजह से तो समाजवादी सरकार चार बार उत्तर प्रदेश में सरकार बना चुकी है, लेकिन अगर बीजेपी को हराना है तो साथ आना होगा। इसलिए विलय की बात को उन्होंने सिरे से नकार दिया। विलय का मतलब क्या कि आप मिल जाइए, उस, उसी पार्टी में जो है आप मिल जाइए, लेकिन गठबंधन का मतलब क्या कि पार्टी तो आप ही की रहेगी लेकिन आप सपोर्ट कीजिए। तो इसी गठबंधन पर हामी भरी है, विलय को नकारा है चाचा शिवपाल यादव ने। देखना दिलचस्प होगा। उत्तर प्रदेश का जो चुनाव है वो निश्चित तौर पर दिल्ली जाने का रास्ता होता है। दिल्ली की जीत उसके नाम हो जाती है जिसके नाम उत्तर प्रदेश रहता है। इतिहास इस बात का गवाह है। बहुत बहुत शुक्रिया इस वीडियो को देखने के लिए।